कई बार हमें अपने आस्पास तारकोल से चिपके हुए जानवर मिल जाते हैं हम उनकी मदद करना चाहते हैं, लेकिन हम उनको और नुक्सान कर देते हैं आज की वीडियो में हम बात करेंगी कैसे, ऐसे कैसे इसमें हमें तारकोल सही तरीके से निकालना चाहिए सबसे पहले जितना भी तारकॉल उसके बालों में चिपके हैं उसको कैंची से काट कर निकाल ले आपको तारपीन ओल उसके पुरे शरीर पर लगाना है ध्यान रखे उसके आँख और कान में ना जाए तारपीन ओल से मसाज करते वक जितना भी तारकॉल निकल जाए उसे हाथ से धीरे से निकाल ले तारपीन ओल का इस्तेमाल करते वक डॉक को स्कीन इरिटरेशन भी होगी आप वेजिटेबल ऑइल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं इससे डॉक को स्किन इरिटेशन भी नहीं होगी तारकुल निकालते होग ज्यादा जोर से ना खीचे इससे उसकी स्किन भी निकल सकती है वेजिटेबल ऑइल से मसाज करने के दो-तिन दिन बाद ही गरम पानी और सैंपू से नहलाएं नहलाते वक्त आप उसका अच्छे से मसाज करें और जो भी तारकुल निकलता है उसे निकाल दें ये प्रोसेस आपको तब तक करना है जब तक सारा तारकुल उसके सरी से निकल ना जाए अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं